तो क्या जज किसी कानून को क्रिएटिव तरीके से इंटरप्रेट कर सकता है? और अगर कर सकता है तो कौन है वो फिलोसफर जो इस चीज़ को सपोर्ट करेगा? दोस्तों, मेरा नाम है संदीप सिंह और आज हम पढ़ने वाले हैं ronald dworkin के बारे में और उनकी की अंडरस्टैंडिंग के बारे में। ronald dworkin एक ऐसा नाम है जिसे लीगल डोमेन में बहुत ज़्यादा पढ़ा जाता है और जब भी हम justice के बारे में बातें करेंगे ronald dworkin के बिना चीज़ें अधूरी हैं। उनका नाम हमेशा रॉल्स के साथ जोड़ के देखा जाता है, John Rawls, Ronald Dworkin, equality of resource के डोमेन में। लेकिन आज हम जो बात करेंगे उनके बारे में बेसिक इंट्रोडक्शन के साथ साथ वो कैसे चीज़ों को समझते थे उसके बारे में बातें करेंगे। तो ronald dworkin एक अमेरिकन legal philosopher हैं और पब्लिक इंटेलेक्चुअल हैं जो क्रिटिक करते हैं legal positivism को और अपनी एक interpretation based theory of law देने की कोशिश करते हैं। ये रूजवेल्ट के बहुत बड़े फैन थे और उनकी जो चीज़ें थी उसको फिर से लाने की कोशिश करते हैं, चाहे justice के सेंस में या किसी भी सेंस में। और ये ऐसे मोरल प्रिंसिपल और इंटीग्रिटी बेस्ड legal positivism को क्रिटिक करते हैं और पॉजिटिविस्ट जो मेथोडोलॉजी है उसको क्रिटिक करने की कोशिश करते हैं। अब कुछ खास बातें देखते हैं। पहली बात है कि इनके की वर्क्स कौन से हैं और वो उन की वर्क्स में ये क्या बातें करते हैं। इनका एक की वर्क है जिसका नाम है टेकिंग राइट सीरियसली, जो 1977 में लिखते हैं। और ये, ये जब लिखते हैं तो ये दो लोगों के अल्टरनेट देने की कोशिश करते हैं। एक हार्ट का जो legal positivism है, legal positivism का मतलब है कि जो भी कानून है वो जो स्टेट है वही बनाएगा, और दूसरी बात है उसमें कि उसका interpretation जो होगा वो फॉर्मल होगा, उसमें जज के पास ज़्यादा फ्रीडम नहीं है। जो नियम है वही आपको पालन करना पड़ेगा, उसमें आप क्रिएटिव तरीके से उन चीज़ों को इंटरप्रेट नहीं कर सकते। दूसरा, ये जॉन रॉल्स की जो थ्योरी ऑफ justice है उसका अल्टरनेट देने की कोशिश करते हैं, जो ओरिजिनल पोजीशन का कॉन्सेप्ट लेके जॉन रॉल्स ने बनाया था। तो टेकिंग राइट सीरियसली में ये बातें करते हैं। फिर इनकी एक दूसरी किताब है ए मैटर ऑफ प्रिंसिपल, जो 1985 में आई, और justice फॉर hedgehogs करके 2011 में किताब आई। ये बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से किताबें लिखने वाले इंसान हैं। और जब इनके तीसरी किताब है वो उसमें luck egalitarianism, ambition sensitive egalitarianism के बारे में बातें करते हैं, equality ऑफ रिसोर्सेज के बारे में बातें करते हैं और justice के बारे में बातें करते हैं। तो ये लीगल डोमेन में भी बातें करेंगे और justice के बारे में बातें करेंगे। तो सबसे पहले इनका लीगल डोमेन देखने की कोशिश करते हैं, जो इनका क्रिटिक ऑफ legal positivism है। हार्ट एक इंपॉर्टेंट फिलोसफर थे और हार्ट और इनका संबंध भी है, उनके साथ इन्होंने काम भी किया है, और उनकी जो थ्योरी है legal positivism की उसको ये क्रिटिसाइज करते हैं। पॉजिटिविज्म कहता है कि लॉ कहीं ना कहीं अथॉरिटी डिराइव करता है सोशल फैक्ट और कन्वेंशन से। ये पॉजिटिविज्म जो legal positivism की अंडरस्टैंडिंग है, हार्ट की अंडरस्टैंडिंग है। dworkin कहते हैं कि ये जो अंडरस्टैंडिंग है कि सोशल फैक्ट और कन्वेंशन से ये अथॉरिटी डिराइव करेगा, ये उतना अच्छा नहीं है, क्योंकि हमें मोरलिटी इसमें इन्वॉल्व नहीं है। तो हमें नॉर्मेटिव जो डायमेंशंस हैं कि मोरलिटी आधार होना चाहिए, ना कि क्या पहले से प्रेजेंट है वो आधार होना चाहिए। तो उनका कहना है कि जज बहुत बार इंटरप्रेट करते हैं प्रिंसिपल ऑफ मोरालिटी, फेयरनेस और इंटीग्रिटी लॉ को अप्लाई करते समय, कि जज का काम क्या है कि जो कानून एग्जिस्ट कर रहा है बस उसी को मान लेना है कि पहले से एग्जिस्ट कर रहा है, या अपना दिमाग लगा के उसमें मोरालिटी, फेयरनेस, इंटीग्रिटी देखना है। तो कहेंगे कि जज का काम है मोरालिटी, इंटीग्रिटी, फेयरनेस देखना, ना कि सिर्फ कानून का कानून लगा देना।
फिर ये रेडिकली सेपरेट करते हैं लॉ और मोरलिटी को, जैसे पॉजिटिविस्ट करते हैं, उन चीज़ों को क्रिटिसाइज करके एक नया अंडरस्टैंडिंग देते हैं। सिंपल टर्म में देखते हैं जी, गांधी जी की गांधी जी के बारे में देखते हैं कि गांधी जी का जब कोर्ट में मुकदमा चल रहा है तो क्या जज को जो कानून था वही अप्लाई कर देना चाहिए था या मोरलिटी, जस्टिस और इस तरह की चीज़ों को देखना चाहिए था? वो सवाल जब आएगा तब आप बेहतर समझ पाएंगे कि वास्तव में ये क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं। ये कहेंगे कि जज को क्रिएटिव फ्रीडम होनी चाहिए और वो एडजुडिकेट करना चाहिए जब, तो उसमें केवल फॉर्मल तौर पे एडजुडिकेट ना करके क्रिएटिव फ्रीडम का इस्तेमाल करके उसको इंटरप्रेट करना चाहिए। फिर इसी बेस पे वो इंटरप्रेटिव लीगल थ्योरी देने की कोशिश करते हैं, जहाँ पे रूल्स प्रिंसिपल के साथ साथ जो क्रिएटिव चीज़ें हैं, जो मोरलिटी है, वो भी इन्वॉल्व होनी चाहिए। तो dworkin एनालाइज करते हैं लॉ को Interpretation के बेस पे, जैसे लिटरेचर को अलग अलग लोग अलग अलग तरीके से इंटरप्रेट करते हैं, वैसे ही करने की कोशिश करते हैं कि लीगल Interpretation में भी हमें जो पास्ट के केसेस हैं वो देखने पड़ेंगे और एथिकल इंटीग्रिटी मेंटेन करनी पड़ेगी। वो चेन नोवेल का एक मेटाफर यूज करते हैं कि जज जो है हर बार एक नया चैप्टर जोड़ते हैं जो पास्ट में नहीं था, और ताकि एक स्टोरी कोहेरेंट बन पाए। भारत के सेंस में भी है, जैसे आप मेनका गांधी केस देखेंगे, एडीएम जबलपुर केस देखेंगे, तो वहाँ से आपको बेहतर अंदाज़ा लग सकता है कि कैसे एडीएम जबलपुर केस के बाद जो दूसरा मेनका गांधी केस आता है, वहाँ पे जज ने नए तरीके से कानून को और रूल्स को इंटरप्रेट करा और एक बेहतर जजमेंट देने की कोशिश करी। तो वो कहते हैं कि पॉलिसी मेकर्स को इंटरप्रेट करना चाहिए लीगल टेक्स्ट और कॉन्स्टिट्यूशनल प्रिंसिपल इस तरह से, ताकि जो अंडरलाइन मोरल वैल्यूज़ हैं उनको प्रोटेक्ट कर पाएँ। जो इसेंस होता है किसी भी कानून का, जैसे फंडामेंटल राइट भारत के संबंध में है, तो वो इसलिए बने हैं ताकि लोगों के राइट प्रोटेक्ट हो पाएँ। तो कल लीगल या फॉर्मल तौर पे कभी इंटरप्रेट करने के बाद ये साबित हो जाए कि लोगों के अधिकार उतने इंपॉर्टेंट नहीं है, तब क्या जज को इसेंस पे फोकस करना चाहिए या जो लिखा है उस पर फोकस करना चाहिए? अब इस सवाल में बोलेंगे कि हमें इंटीग्रिटी, मोरलिटी और जो इसेंस है उस पर फोकस करना चाहिए। अब और आगे जब हम बढ़ने की कोशिश करते हैं तो इनका एक और कॉन्सेप्ट है राइट को लेके जो है अंडरस्टैंडिंग, वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि लोगों के अधिकार क्या होते हैं। क्या लोगों के जो अधिकार होते हैं वो केवल लिबर्टी होते हैं, क्या वो स्टेट पे डिपेंडेंट होते हैं? इस तरह के सवाल पूछने की कोशिश करेंगे और कहेंगे कि जो लोगों के राइट होते हैं वो ट्रम्प कार्ड की तरह होते हैं, तो स्टेट कभी भी उनको कब्जा नहीं कर सकता, उनको हटा नहीं सकता। वो ट्रम्प की तरह होते हैं कि हमारे पास है, लोगों के पास कि भाई ये हमारे पास अधिकार है, इनका कोई भी यूटिलिटेरियन प्रिंसिपल के बेस पे इनको निगेट नहीं कर सकता। तो राइट जो लोगों के प्रोटेक्टेड हैं वो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन है और इंपॉर्टेंट है, ये कहने की कोशिश करते हैं। और गवर्नमेंट को कहीं ना कहीं राइट करने का, ओवर राइट करने का उनको अधिकार उतना नहीं है। तो ये राइट का जो एक सिंपल अंडरस्टैंडिंग है कि, कि राइट बस कुछ कर लेने का अधिकार होता है, नहीं, बोलते हैं राइट ट्रम्प कार्ड होता है जिसका इस्तेमाल इंसान जो है अपने अधिकारों की रक्षा के लिए करता है। फिर ये राइट और उसके मोरल फाउंडेशन के बारे में बात करेंगे कि राइट जो है किसी भी मोरल और पॉलिटिकल फाउंडेशन पे बेस होता है। और उनका कहना है कि राइट केवल परमिशन नहीं है जो स्टेट देता है, जैसे ये आप करने की फ्रीडम है, केवल फ्रीडम नहीं है ये, ये इनहेरेंट है और इसको वायलेट नहीं किया जा सकता जो इंडिविजुअल पजेस करता है सिर्फ अपने ह्यूमन होने की वजह से। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि केवल कभी भी स्टेट को लगता है कि अच्छा लोगों के राइट थोड़े से साइड में करने से हमारा भला हो जाएगा, तो वो नहीं अलाउ करेंगे वो। और dworkin कहते हैं कि राइट ग्राउंडेड है इनहेरेंट डिग्निटी और equality ऑफ इंडिविजुअल पे। ये बहुत इंटरेस्टिंग बात है कि राइट का बेस क्या है, क्या स्टेट राइट देता है इसलिए राइट है या राइट उसके पहले से भी है? तो कहेंगे कि राइट उसके पहले से, यही अंडरस्टैंडिंग जॉन लॉक की भी है, यही सिमिलर अंडरस्टैंडिंग इमैनुअल कांट की भी है। तो ये बातें आपको याद रखना है कि स्टेट राइट देने वाला नहीं है, वो राइट मेंटेन करने वाला है और राइट का ओरिजिन जो है वो इक्वल डिग्निटी और equality के बेस पे निकल के आया। फिर जब हम और आगे बातें करेंगे, फिर वो बात करेंगे लोकतंत्र और रोल ऑफ कोर्ट्स के बारे में। तो कोर्ट का बहुत इंपॉर्टेंट रोल दिखाते हैं डेमोक्रेटिक सोसाइटीज़ में। उनका कहना है कि कोर्ट का काम है, एसेंशियल फंक्शन है लोगों की जो इंडिविजुअल राइट्स है उनको प्रोटेक्ट करना और जो मेजॉरिटेरियन डिसीजन है उनको रोकना, ताकि वो लोगों के फंडामेंटल राइट्स को वायलेट ना कर पाए। किसी भी लोकतंत्र में सिर्फ जनता का शासन नहीं होता, कानून का भी शासन होता है। तो अब जब कभी जनता पागल हो जाए, वो कानून के शासन को हटाना चाहे, तब जज का काम है कि वो कानून के शासन को मेंटेन करे। तो dworkin कहता है कि एक डायलॉग होना चाहिए जुडिशरी, लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव में, ताकि एक बेहतर रोल प्ले कर पाए किसी भी डेमोक्रेटिक सोसाइटीज़ में। फिर एक इनका जो कॉन्सेप्ट है justice is fairness और equality of resources. Justice is fairness Rawls का कॉन्सेप्ट है। तो रॉल्स जैसे यूटिलिटेरियन अप्रोचेस को चैलेंज करते हैं और डिस्ट्रीब्यूटिव प्रिंसिपल लाने की कोशिश करते हैं, वैसे ही dworkin एक प्रिंसिपल लाते हैं जिसमें इंडिविजुअल के पास इक्वल असेस होगा बेसिक गुड्स जो नेसेसरी है उसकी लाइफ के लिए बेहतर करने के लिए। इसी में वो एक कहानी सुनाते हैं कि किसी आइलैंड पे लोग जाते हैं, फिर वो कैसे सिस्टम बनाएंगे ओरिजिनल पोजीशन जैसा, जहाँ पे एम्बिशन सेंसिटिव और इंश्योरेंस की पूरी व्यवस्था करते हैं, लोगों को सेल देंगे, फिर वो आ, अपनी बोली लगवाएंगे कि आपको क्या चाहिए। उसके बाद एक पूरा का पूरा सिस्टम बनाते हैं जहाँ पे distributive justice के बारे में बातें करेंगे। और ये रॉल्स से डिफरेंट भी है और रॉल्स जैसा ही सोचते हैं। तो ये है dworkin के बारे में। dworkin कहीं ना कहीं जो लीगल थेरीज थी पॉजिटिविज्म में बेस, उनसे अलग जाते हैं, उनसे अलग सोचने की कोशिश करते हैं। क्रिएटिव डायमेंशंस जो legal interpretation के बेस हैं उसको देखने की कोशिश करते हैं और ये जो हार्ड केसेस हैं उन पे बातें करेंगे। और अभी भी जो लीगल स्कॉलरशिप है उस डोमेन में इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है और बहुत अच्छे तरीके से इनको पढ़ा जाता है, समझा जाता है। तो ये थी ronald dworkin के बारे में बातें। आगे और भी बातें आती रहेंगी जो अलग अलग थिंकर्स के बारे में होंगी। दोस्तों ऐसे ही वीडियो देखते रहिए। इस वीडियो में इतना ही, और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए जो बातें आपको चाहिए, जिस फिलोसफर पे आपको वीडियो चाहिए वो वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। और अगर आपको कुछ भी कहीं भी अंडरस्टैंडिंग में या कुछ भी दिक्कत आ रही है तो आप बिल्कुल कमेंट करके बताइए। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।